भोपाल से है, जहाँ पर पूर्व सीएम Kamal Nath दिल्ली पहुँचे। सांसद Nakul Nath समेत करीब एक दर्जन विधायक Congress छोड़ने की तैयारी में। छिंदवाड़ा लोकसभा के सातों विधायक छोड़ेंगे Congress. जबलपुर से एक विधायक दिल्ली में Kamal Nath के बंगले पर मौजूद। बालाघाट जिले से दो विधायक दिल्ली पहुँचे। सिवनी का एक विधायक भी दिल्ली में Kamal Nath के बंगले पर। छिंदवाड़ा लोकसभा सीट के सभी विधायक जो है बालाघाट के दो विधायक जाएँगे बीजेपी में। सिवनी का एक विधायक भी Kamal Nath के साथ छिंदवाड़ा महापौर भी जाएँगे। Kamal Nath के साथ बैतूल जिले से पूर्व मंत्री भी होंगे बीजेपी में शामिल। पुराना मुरैना से Congress के दो बड़े नाम होंगे बीजेपी में शामिल। देवास से पूर्व मंत्री भी बीजेपी में होंगे शामिल। तो आप देख सकते हैं एक के बाद एक जो है कई कांग्रेसी नेता जो है अब बीजेपी में जाने की तैयारी में है। तस्वीरें देख सकते हैं आप। लगातार खबर INH24X7 ये खबर आपको दिखा रहा है, पल पल की खबर दिखा रहा है। छिंदवाड़ा जिले से Congress के सभी विधायक Kamal Nath के साथ मौजूद हैं। अगर Kamal Nath बीजेपी में शामिल होते तो सातों विधायक जो है बीजेपी का दामन थामेंगे और राज्य के अलग अलग इलाकों से करीब आधा दर्जन विधायक जो है उनके साथ हैं। पूर्व मंत्री भी इसमें शामिल हैं, पूर्व विधायक भी इसमें शामिल हैं। यानी कि बोल सकते हैं कि लगभग Congress का काफी कुनबा जो है बीजेपी में शामिल होने की फिराक में है। और, और इस खबर पर हमारे साथ हमारे विशेष संवाददाता अनुराग मालवीय हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अनुराग, बात की जाए Kamal Nath और Nakul Nath के बीजेपी में शामिल होने की अटकलें चल रही थी, लेकिन अब बात की जाए तो कई ऐसे बड़े नाम हैं जो Congress छोड़कर बीजेपी में जाने की तैयारी में, यहां तक कि छिंदवाड़ा के सभी Congress के विधायक जो है बीजेपी में जाने की तैयारी में हैं। क्या माना जाए, Congress को एक बड़े झटके के तौर पर यह देखा जा, देखा जा सकता है?
देखिए, सबसे पहले INH ये बता रहा है कि कौन-कौन Kamal Nath के साथ मौजूद है। मैं आपको बता दूँ, दोपहर तीन बजे तक का अपडेट है जो हम आपको दे रहे हैं। Kamal Nath, Nakul Nath, इसके अलावा सुखदेव पांसे, सज्जन सिंह वर्मा, बड़े नामों में पूर्व मंत्रियों के संदर्भ में बात करें। साथ में जबलपुर के एक विधायक हैं, छिंदवाड़ा के सातों विधायक हैं, बालाघाट जिले से दो विधायक हैं जिसमें से एक आदिवासी विधायक शामिल है और इसी तरह से सिवनी से एक विधायक शामिल है। तो बारह ऑलरेडी वर्तमान विधायक ये जो हैं जिनका नंबर हम बता रहे हैं, ये Kamal Nath के, Nakul Nath के साथ में है। साथ में दो पूर्व मंत्री, जो दो बड़े नाम है, जिनमें खास तौर पे अगर हम बात करें सज्जन सिंह वर्मा और सुखदेव पांसे, बहुत बड़े नाम है अपने आप में। मध्य प्रदेश की राजनीति की दृष्टि से देखिए, अपने अपने क्षेत्र के सबसे बड़े नेताओं के रूप में इन दोनों की पहचान रही है, इन दोनों का प्रभाव रहा है। तो ऐसे में ये बहुत बड़ा झटका है और कहीं ना कहीं कुछ क्षेत्रों में Congress पूरी तरह से साफ हो जाएगी अगर ये नेता पार्टी छोड़ते हैं तो। बड़ी बात यह है कि अभी इससे ऊपर भी फिगर जाने वाला है। ग्वालियर चंबल में भी सेंधमारी की तैयारी है।
छिंदवाड़ा महापौर तो है ही, लेकिन एक और महापौर के संदर्भ में जानकारी आ रही कि वो भी जो है BJP छोड़ेंगे और Kamal Nath के साथ ही Congress छोड़ेंगे और भारतीय जनता पार्टी में Kamal Nath के साथ ही आएंगे। इसके अलावा ग्वालियर चंबल के एक बड़े किसान नेता और वर्तमान Congress के विधायक, उनके संदर्भ में भी जानकारी आ रही है कि उन्होंने भी जो है Kamal Nath के साथ जाने का मन बना लिया है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो ये फिगर लगातार बढ़ते जा रहा है। दावा ये है वहां पर जो लोग मौजूद हैं, Kamal Nath के करीबी समर्थक जो मौजूद है, Congress के एक बड़े पूर्व प्रवक्ता रहे हैं और Congress के काफी करीबी रहे हैं, मीडिया में डिप्टी इंचार्ज रहे हैं, अगर उनकी माने या सूत्रों की माने तो ये फिगर 18 के ऊपर जाने वाला है, जिसकी कोशिश जारी है। और ऐसे में कल दोपहर 12 बजे तक की, क्योंकि दोपहर 12 बजे की प्लानिंग हो रही है कल की, उस संदर्भ में अगर माना जाए तो ये फिगर बहुत बड़ा हो सकता है और Congress को शायद जिस तरह का झटका ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिया उससे बड़ा झटका ये हो सकता है। विधायकों के नंबर के हिसाब से नहीं, बड़े नेताओं की सूची के हिसाब से ये बहुत बड़ा फिगर हो सकता है। और Congress के लिए कुछ क्षेत्रों में स्थिति ये हो जाएगी कि उनके पास में कोई भी नाम नहीं बचने वाला अगर ये तमाम लोग जाते हैं तो। जी।
लेकिन अनुराग, ये जो तमाम जो नाम गिना रहे हैं आप, Kamal Nath जी का नाम गिना रहे हैं, तो क्या माना जाए Kamal Nath का जो Congress छोड़कर BJP में जा, जा रहे हैं जो, तो इसके पीछे की वजह क्या मानी जाए? क्या माना जाए कि जिस तरीके से विधानसभा चुनाव में नेता प्रतिपक्ष की बात की जाए, नेता और प्रतिपक्ष की बात की जाए, तमाम लेकर जो है जिस तरीके से Kamal Nath को दरकिनार किया गया, क्या यह वह वजह मानी जा रही है या फिर छिंदवाड़ा में अपने सियासी संग्राम को कायम करने के लिए, सियासी जमीन को तराशने के लिए क्या ये Kamal Nath का BJP में शामिल होना माना जा रहा है?
पहले तो दो थोड़ा तकनीकी रूप से हम अंतर करेंगे। Nakul Nath भाजपा में जा सकते हैं, लेकिन क्या बाकी लोग भी अभी भाजपा में जा रहे हैं या Congress छोड़ रहे हैं? दो में थोड़ा सा अंतर है, क्योंकि इसको लेके उलझन उस बंगले पर भी बनी हुई है जहां पे पूरा घटनाक्रम चल रहा है, क्योंकि कई सारे तकनीकी पहलुओं पे अध्ययन हो रहा है। जो विधायक है उनको विधायकी छोड़ना पड़ेगी। Nakul Nath के संदर्भ में ये बिल्कुल निश्चित कह सकते हैं कि वो सीधे पार्टी ज्वाइन कर लेंगे, लेकिन बाकी लोगों का रास्ता किस तरह से अख्तियार होगा ये इंतजार का विषय होगा। क्यों छोड़ रहे हैं, इसके कई सारे बड़े कारण हैं। एक सबसे बड़ा कारण है रणदीप सुरजेवाला। दरअसल जब रणदीप सुरजेवाला मध्य प्रदेश में चुनाव के समय पे आमद दी, उसके बाद से टकराव बढ़ा। टकराव राहुल गांधी और Kamal Nath का कोई नई बात नहीं है, ये लंबे समय से चल रहा है। लेकिन उस टकराव को सबसे ज्यादा जड़ मिली जब Kamal Nath को ये लगता था कि उन्होंने 2023 के लिए जमीन तैयार की और सुरजेवाला जैसे लोग उस जमीन को खराब कर रहे हैं। सुरजेवाला ही नहीं थे, दिग्विजय सिंह के साथ भी थोड़ी दूरियां उनकी बढ़ गई थी। और साथ में जब नियुक्तियां हुई, जब चुनाव, विधानसभा चुनाव में टिकटों का बंटवारा हुआ, तब Kamal Nath ने यह कहा परिणामों के बाद कि जो टिकट मैंने कहते वो जीते हैं और बाकी लोगों ने कहते वो हार गए। इसके बाद अन्य नेताओं से दूरी बढ़ गई, राहुल गांधी से और ज्यादा दूरी बढ़ी। ये क्रम यही नहीं चला, उसके बाद जीतू पटवारी प्रदेश अध्यक्ष बने, उमंग सिंघार नेता प्रतिपक्ष बने।
यहां पर भी Kamal Nath को लगा कि उनको पूरी तरह दरकिनार करने की कोशिश की गई और आखिरी जब दांव हुआ वो हुआ अशोक सिंह का। जब अशोक सिंह को राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया गया तो ये कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह के साथ में अशोक सिंह का नाम हमेशा जोड़ के देखा जा सकता था। भले ही वो Kamal Nath की Congress में कोषाध्यक्ष थे, लेकिन जोड़ के हमेशा अशोक सिंह का नाम दिग्विजय सिंह से जोड़कर देखा जा सकता है। तो ये घटनाक्रम लगातार बढ़ते थे और हमने देखा कि राज्यसभा चुनाव के बाद जिस तरह ज्योतिरादित्य सिंधिया एग्जिट किए थे, बिल्कुल Kamal Nath उस तर्ज पे एग्जिट करने की तैयारी में है। जी
अनुराग, बात की जाए जिस तरीके से Kamal Nath वो चेहरा है, वो नाम है मध्य प्रदेश का, जिन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के साथ काम किया, सोनिया गांधी के साथ काम किया, राहुल गांधी के साथ काम कर रहे हैं। एक Congress के कद्दावर नेता, पुराने नेता माने जाते हैं। ऐसे में Congress का छोड़ना 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले, जहां एक और राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, वैसे में Congress जो मध्य प्रदेश में टूटती हुई नजर आ रही है, तो Kamal Nath का बीजेपी में शामिल होना Congress के लिए कितनी बड़ी क्षति माना जा सकता है?
देखिए, Kamal Nath सिर्फ पूर्व मुख्यमंत्री नहीं है, पूर्व प्रदेश Congress अध्यक्ष, पूर्व केंद्रीय मंत्री नहीं है।
अनुराग अनुराग जी आपको रोकना चाहेंगे, Kamal Nath जी क्या कुछ कह रहे हैं, पहले हम वो सुनवाते हैं अपने दर्शकों को।
आप बाइट दोगे क्या? थोड़ा साइड हो ना।
आप लोग देखिए, सुनिए, मैं बताना है, आप लोग इतना एक्साइट क्यों हो रहे हैं?
क्या आप बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं सर?
अगर ऐसी कोई बात होगी सबसे पहले मैं आप लोगों को ही कहूंगा।
जी आदि आप इनकार नहीं कर रहे सर, आप इनकार नहीं कर रहे।
मैं मैं तो कह रहा हूँ, इनकार की बात नहीं है।
जी जी जी,
ये आप लोग कह रहे हैं, आप लोग एक्साइट हो रहे हैं। मैंने कहा मैं तो एक्साइट नहीं हूँ इस तरफ या उस तरफ, पर बात यह है कि अगर ऐसी कोई बात होगी, अगर ऐसी कोई बात होगी, मैं आप सबको सबसे पहले खबर करूंगा।
क्या 19 तारीख को आप बीजेपी में ज्वाइन कर रहे हैं सर?
हो गया, हो गया, हो गया।
हो गया।
क्या भाव है यार।
तो सुना आपने, ये थे Kamal Nath जिन्होंने कहा है कि जो कुछ भी होगा मैं आपको बताऊंगा, एक्साइटेड मीडिया है, मैं नहीं है। इस तरीके का Kamal Nath ने बयान दिया है, दिल्ली में उनका बयान है, आपने देखा है। और लगातार हमारे जो विशेष संवाददाता अनुराग मालवीय हमारे साथ इस खबर पर जुड़े हुए हैं। अनुराग, यहां पर आपने सुना है कि Kamal Nath ने दिल्ली में कहा है कि मैं एक्साइटेड नहीं हूं बीजेपी में जाने को लेकर, मीडिया ज्यादा एक्साइटेड है, आप ज्यादा एक्साइटेड है, जो कुछ होगा आपको मैं बताऊंगा। उनके बयान के क्या माने देखे जाए, दिल्ली में जो बयान उन्होंने दिया है।
देखिए, बहुत स्पष्ट रूप से मैं बार बार कह रहा हूं, तकनीकी रूप से समझिए Kamal Nath को। Kamal Nath कह रहे हैं कि आप लोग ज्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं, मतलब वो कितना स्टेप लेना है, एग्जिट कर रहे हैं और ज्वाइनिंग कर रहे हैं या सिर्फ एग्जिट कर रहे हैं, अभी इसमें बड़ा अंतर है। Kamal Nath को लेके, Nakul Nath को लेके नहीं, एक ही परिवार में दो अलग अलग स्टेप हो सकते हैं अगले 24 घंटे में। दूसरी बड़ी बात जो हम Kamal Nath के संदर्भ में कह रहे थे कि Kamal Nath का जाना, देखिए Kamal Nath का जाना छोटी मोटी बात इसलिए नहीं है कि वो कोई पूर्व सीएम अकेले नहीं है, पूर्व प्रदेश Congress अध्यक्ष नहीं है, पूर्व Congress सरकार के केंद्रीय मंत्री भर नहीं है, वो इंदिरा गांधी के तीसरे पुत्र के रूप में जाने जाने वाली शख्सियत हैं।
संजय गांधी के परम मित्र, राजीव गांधी के बेहद करीबी और बाद में सोनिया गांधी के भी उतने ही करीबी, कई निर्णयों में भागीदारी भी उनकी रही है। लेकिन उन्होंने कहीं ना कहीं उस इग्नोरेंस को देखा है जो राहुल गांधी के आने के समय से शुरू हुआ था और अब वो चरम पर पहुंच गया। इसी बीच में अगर भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेटजी देखें तो इसलिए Congress को बहुत ही बड़ा झटका होगा कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा का इंपैक्ट नहीं आ रहा है। जहां जहां से वो निकलते हैं वहां वहां का एक बड़ा चेहरा जो है वो Congress का साथ छोड़ देता है। अब वो मध्य प्रदेश की दहलीज पर है और उसके पहले जब Congress एक और बड़ा झटका, या ये कह लीजिए कि अब तक के सबसे बड़े झटकों में शुमार किया जाएगा Kamal Nath का जाना, क्योंकि मैं फिर बार बार कह रहा हूं एक बड़े नेता पूर्व सीएम तक के सीमित नहीं है, जबकि गांधी परिवार से सीधा जुड़ा हुआ नाम है। इतने करीबी कम ही लोग रहे हैं इंदिरा गांधी से, सोनिया गांधी से, राजीव गांधी से, संजय गांधी से। तो इस कारण ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये Congress के लिए कहीं ना कहीं पूरे देश में एक गलत मैसेज दिए जाने वाला संदेश होगा Kamal Nath अगर छोड़ के जा रहे हैं तो। हालांकि अब वो इनकार तो कर नहीं रहे हैं, तस्वीरें लगभग साफ है कि किस तरह का घटनाक्रम अगले 24 घंटे में रहने वाला है, पर ये निश्चित रूप से Congress की जमीन के लिए जो बहुत मुश्किल से कहीं ना कहीं अब थोड़ी बहुत बची है वो लगभग खत्म होने की कगार पे पहुंच जाएगी, खासतौर पे मध्य प्रदेश में। जी
अगर अनुराग, एक राजनीतिक एक पहलू और समझना चाहूंगा आपसे, जिस तरीके से कह, कहा जाता है कि Kamal Nath से आहत होकर सिंधिया ने ही जो Congress छोड़ी थी और BJP का दामन थाम लिया था, क्योंकि वो एक बड़ा कद बड़ा ओहदा चाह रहे थे, लेकिन अब जो है Kamal Nath भी BJP में आ रहे हैं, सिंधिया जो पहले से BJP में है ही, तो ऐसे में क्या अब दोनों नेताओं का जो आमना सामना, जो सियासी संग्राम क्या फिर से देखने को मिलेगा या उस पर कहीं ना कहीं विराम लगता हुआ नजर आएगा?
देखिए, ये बड़ा समझने वाली बात है। उस समय भी ये बात हुई थी, इस समय भी ये बात हो रही है। ज्योतिरादित्य सिंधिया Kamal Nath से ज्यादा नाराज नहीं थे, वो दिग्विजय सिंह से ज्यादा नाराज थे। दरअसल तब भी ज्योतिरादित्य सिंधिया का एक बयान याद कीजिए, उन्होंने कहा था कि Kamal Nath सरकार को दिग्विजय सिंह से चला रहे हैं, दिग्विजय सिंह के हाथ में रिमोट कंट्रोल है इस सरकार का, ये नाराजगी थी। दूसरी बात, राज्यसभा में जब ज्योतिरादित्य सिंधिया सेकंड प्रायोरिटी पे हुए थे तो Kamal Nath नहीं थे वहां पर, वहां पर दिग्विजय सिंह फर्स्ट प्रायोरिटी पे थे। कैंडिडेचर की हम बात करते हैं, ये एक बड़ा अंतर है इस पूरे पहलुओं में कि उनकी नाराजगी ज्यादा किससे थी। Nakul Nath से उनका मिलना मिलाना जारी रहा। लोकसभा जब हम बात करें, जब भी दिल्ली के कई घटनाक्रमों की बात करें या व्यक्तिगत घटनाक्रमों की बात करें, तो कई सारी चीजें हैं कि राजनीतिक परिदृश्य में, और फिर भारतीय जनता पार्टी में जब आ जाते हैं, हमने देखा कि सिंधिया का कद भी कितना घटा है और Kamal Nath भी उस तरीके के मजबूत तो नहीं रहेंगे। यहाँ पे मैन पॉलिटिक्स, इंडिविजुअल पॉलिटिक्स नहीं चलती, ऑर्गेनाइजेशनल पॉलिटिक्स चलती है। तो यहाँ पर यह पहलू शायद उतने ज्यादा चर्चा का विषय नहीं होना चाहिए सियासी दृष्टि से। हाँ, लेकिन निश्चित रूप से ये बात होगी कि किस तरह का उनका व्यवहार होगा। हालांकि देखिए, राजनीति में समीकरण जैसे जैसे बदलते हैं, हमने आ, सबसे बड़ा नाम तो हम नीतीश कुमार को देखते हैं, तो फिर Kamal Nath को भी देख सकते हैं, उसी तरह से व्यवहार और अंदाज दोनों बदला नजर आ सकता है। जी
अनुराग, एक चीज और समझना चाहूंगा, जिस तरीके से BJP जो है परिवारवाद के खिलाफ हमेशा से रही है, लेकिन Congress में परिवार परिवारवाद देखा गया है। Kamal Nath खुद विधायक हैं, पूर्व सीएम रहे हैं, वर्तमान में विधायक, और उनके बेटे जो Nakul Nath है वो सांसद है। तो क्या ऐसे में BJP जो है एक पार्टी एक दायित्व यानी कि एक पद, से आ, पे काम करती है। ऐसे में क्या Kamal Nath और Nakul Nath दोनों अपने आप को बीजेपी में एडजस्ट कर पाएंगे या बीजेपी इनको हजम कर पाएगी?
देखिए, हाइट ऑफ Kamal Nath थोड़ी सी अलग है, यहां पर बदलना पड़ेगा चीजों को, परिभाषाओं को। Kamal Nath Congress के फाइनेंशियल मैनेजर, बहुत इंपॉर्टेंटली अमित शाह नरेंद्र मोदी के कॉरपोरेट घरानों से जिस तरह के संबंध है, Kamal Nath के भी उसी तरह से बड़े संबंध है। देश के तमाम अगर बड़े, अगर बात करें औद्योगिक घरानों की, तो जितने करीबी वो मोदी और शाह के हैं, उतने ही करीबी वो Kamal Nath के भी हैं। ये बहुत सारे ऐसे संबंध हैं जहां पर कंसिडरेशन बीजेपी ऑर्गेनाइजेशन की तरह से Kamal Nath के परिवारवाद को दिया जा सकता है, जो दूसरे लोगों से इतर होगा। हालांकि अगर बात ज्यादा आएगी नियमों की, कायदों की, भारतीय जनता पार्टी संगठन की, तो हो सकता है कि वहां पे Kamal Nath थोड़ा सा त्याग कर जाए, यानी अपनी विधायकी त्याग कर दे, उनके साथ में से छह विधायक जो है उनको टिकट दे दे भारतीय जनता पार्टी, और सातवां नाम नया हो लोकल छिंदवाड़ा से Kamal Nath के अलावा, और लोकसभा का टिकट पे Nakul Nath लड़े, तो परिवारवाद का भी जो आरोप या प्रत्यारोप या संगठन में बात होती है, उससे भी कहीं ना कहीं भाजपा बच के निकल सकती है। जी
अनुराग, बात की जाए आगामी समय में लोकसभा चुनाव और राज्यसभा के चुनाव भी हैं मध्य प्रदेश में, जो एक सीट Congress के पाले में जाने वाली थी और अब Nakul Nath Kamalnath के बीजेपी में शामिल होने से क्या वो जो सीट, एक सीट जो Congress के पाले में जाने वाली थी, जिसको अटकलें लगाई जा रही थी कि जीतू पटवारी हो सकते हैं या कोई अन्य नेता हो सकता है जो राज्यसभा जाएगा मध्य प्रदेश से, तो क्या वो एक सीट भी आप बीजेपी हथियाने में कामयाब हो गई है?
हाँ, बिल्कुल निश्चित रूप से। देखिए, बार बार ये बात की जा रही थी कि अभी तक की जो स्कोर है वो अट्ठाईस एक का स्कोर है मध्य प्रदेश में, और सबसे बड़ा किला या अभेद किला, चाहे लोकसभा की बात करें या विधानसभा की, वो छिंदवाड़ा ही रहा है। छिंदवाड़ा में आप देखिए कितना बड़ा आश्चर्यजनक विधानसभा चुनाव का परिणाम था, जब एक सौ तिरसठ के नंबर पे भाजपा पहुंचती है तब भी सात शून्य का परिणाम वहां से Kamal Nath देने में कामयाब होते हैं, यानी कि Congress सातों की सातों सीटें जीतती है। जब अट्ठाईस सीटें मध्य प्रदेश की लोकसभा की जीतती है तो उनतीसवीं कोई सीट अगर वो भाजपा हारती है तो वो छिंदवाड़ा है। तो छिंदवाड़ा यानी कि कमल, Kamal Nath का प्रभाव क्षेत्र, Congress या भाजपा का प्रभाव क्षेत्र नहीं है। तो वो जिस उनतीसवीं सीट की बात कर रहे हैं या उनतीस शून्य के स्कोर की बात कर रहे हैं, वो Nakul Nath के पार्टी छोड़ते ही कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए एक आसान टास्क हो जाएगा। जी
अनुराग, बात की जाए Kamal Nath जो हैं, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, चार पीढ़ियों के साथ काम कर चुके हैं। कहा जाता है देश में बड़े जो नेता हैं, जो अलग-अलग पार्टियों में काम कर रहे हैं, Congress में काम कर रहे हैं, वो Kamal Nath के साथ काम कर चुके हैं। तो क्या अगर Kamal Nath बीजेपी में शामिल होते हैं तो क्या जो अन्य राज्य, जैसे, जैसे कि हम साउथ की बात करें, तो क्या और बड़े दिग्गज नाम जो है, जो Congress के बैकबोन कहे जाते हैं, क्या वो भी धीरे-धीरे से बीजेपी में शामिल होंगे Kamal Nath के जरिए?
देखिए, बिल्कुल निश्चित रूप से इसका सबसे बड़ा असर हम देखेंगे वो महाराष्ट्र में देखेंगे। आपको मैं बता दूं कि Kamal Nath का जो संबंध है वो वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र में बड़े राजनेताओं के साथ बहुत अच्छे हैं और उनके फॉलोअर्स हैं, मतलब सांसद स्तर के कई फॉलोअर्स हैं जो Kamal Nath को अपना आदर्श मानते हैं। कई सारे ऐसे हम बयान देखेंगे या कुछ ऐसे हैंडल्स देखेंगे सोशल मीडिया पे महाराष्ट्र के सांसद के इस तरह के दिखेंगे जिसमें वो Kamal Nath के साथ भी नजर आते हैं। तो निश्चित रूप से कई सारे प्रदेशों में Kamal Nath के जाने का असर पड़ेगा। उनकी पर्सनालिटी ऐसी है, उनके संबंध ऐसे रहे, इतना लंबा उनका पॉलिटिकल कैरियर रहा है, खासतौर पर बतौर यूनियन मिनिस्टर, तब उन्होंने अलग-अलग प्रदेशों के मुख्यमंत्री से लेके सांसदों की कई मांगों पे काम किया है, उनके कई सारे बड़े कार्यों को जो है कहीं ना कहीं आवंटन दिया है। तो निश्चित रूप से इसका एक बड़ा असर मध्य प्रदेश के बाहर भी दिखाई देगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। जी
अनुराग, हमने देखा है कि जब राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम था, जब जहां एक और Congress के तमाम जो दिग्गज नेता हैं वो आमंत्रण को अस्वीकार कर रहे थे, लेकिन Kamal Nath जो है छिंदवाड़ा में राम नाम पत्रक लिखते नजर आए थे, उन पत्रकों को अयोध्या भेजते नजर आए थे। कहा जाता है कि हनुमान भक्त भी कहे जाते हैं, उन्होंने छिंदवाड़ा में सिमरिया में एक बड़ा भव्य मंदिर भी बनवा रखा है भगवान हनुमान का। तो क्या ऐसे में Congress की लॉबी और Kamal Nath की व्यक्तिगत लॉबी जो है मैच नहीं कर पा रही थी? क्या यह भी एक टकराव की वजह मानी जाए, बीजेपी में शामिल होने की वजह मानी जाए?
बिल्कुल, इसमें आ, कोई वो नहीं है, दो राय नहीं है। देखिए, क्योंकि बार-बार Kamal Nath जो हैं वो ये कहते थे, कई बार हनुमान चालीसा के पाठ का आयोजन होता था, प्रदेश Congress में अलग-अलग धार्मिक आयोजन होते थे, चाहे वो नवरात्रि का हो चाहे हनुमान जयंती का हो, यहाँ तक कि भगवा में प्रदेश Congress भी दिखी है कई दफा, हनुमान जयंती की बात करें या अन्य अवसरों की बात करें। तो ऐसे में ये जरूर था कि Kamal Nath बार-बार ये कहते थे राहुल गांधी से कि जिस धारा पे हम चल रहे हैं उसका थोड़ा सा बदलाव आना होगा। और खास तौर पे टकराव उस समय भी कई सारे बड़े नेताओं का बढ़ा, चाहे अगर हम बात करें तो उसमें Congress के पुराने नेताओं की बात करें या नए नेताओं की बात करें या Kamal Nath की बात करें, उनका कहना था कि अयोध्या में राम मंदिर में जब प्राण प्रतिष्ठा समारोह हो रहा था उस समय Congress का स्टैंड सही नहीं था। तो ये भी एक बड़ा विषय है, बड़ा कहीं ना कहीं कारण है जिसका जिक्र आप कर रहे हैं। जी।
जी जी चलिए अनुराग, देखना होगा कि अब जो है अटकलें क्या कुछ होती हुई नजर आएंगी दिल्ली से। फिलहाल के लिए तमाम जानकारी के साथ जुड़ने के लिए बहुत।